आज का हमारा टोपिक है नाउन अनाउन इस दुनिया में जितने भी परसन रहते हैं लोग रहते हैं उनका कोई ना कोई नाम है इसी तरहाँ अनिमल्स का भी अपना कोई ना कोई नाम होता है जगा का भी कोई ना कोई नाम होता है चीज का भी कोई ना कोई नाम होता है अंदरे बहुत सी फिलिंग्स आती हैं जैसे हैपी, सैड, एंगर ये सब भी नाउन का ही एक टाइप है अब हमें ये clear हो गया है कि person, place, things, animals and birds अब हम कुछ examples समझते हैं जैसे सोनू, राहूल, girl, brother, teacher, policeman, pilot, aunt, mother ये सभी persons में आते हैं school, house, garden, kitchen, hospital, डैली, कानपूर, गोवा, मुंबई ये सभी places में आते हैं pen, pencil, chair, photo, apple, peanut, ball, knife, water ये सभी things में आते हैं और animals and birds में आते हैं owl, ant, peacock, dog, lion, cow, horse, butterfly, frog इसमें हमें कुछ examples दिये हैं लेकिन इसके और भी बहुत से examples हैं चलो exercises में और अच्छी दिया समझते हैं इन में कुछ persons देवे हमें उनके नेम से उने match करने हैं जैसे ये आपको क्या लग रहा है क्या ये डॉक्टर है नहीं ये पाइलेट है ये आपको कौन लग रहा है क्या ये क्लाउन है? ये बेबी है ये आपको क्या लग रहा है? ये ये क्लाउन है अब हमें दूसरी exercise करेंगे इसमें कुछ persons के नेम देवे हैं हमें इने फिलप्स में फिल करना है जैसे ये दरजी हैं इसे टेलर कहते हैं आई ड्राइव योर स्कूल बस स्कूल बस कौन ड्राइव करता है? ड्राइवर आई गिव मेडिशन्स मेडिशन्स कौन देता है? डॉक्टर ब्राइड एंड केक्स कौन बनाता है? बेकर आई शो मैजिक क्रिक्स मैजिक क्रिक्स कौन शो करता है? नजीशन्स आई टीच इन स्कूल स्कूल में कौन बढ़ाता है? टीचर अब हम कुछ प्लेसेज फिल करेंगे अब बॉइ प्लेस इन देश अब पिक्चर के अकॉर्डिंग देख के बताईए ये बॉइ कहां खेल रहा है? गार्डन में ये जू में? गार्डन में आई गो तो देश तो सी दे एनिमल्स मैं एनिमल्स को देखने कहां जाती हूँ? इसमें पिक्चर को देखिए जूम आई स्टडी इन डेश मैं कहां स्टडी करता हूँ? स्कूल या मार्केट स्कूल चिल्टरन प्ले ओन डेश ये बीच पे खिल रहे हैं पार्क में? बीच अब हम थिंक्स को फिल करेंगे यहां कुछ ओप्शन्स दिये वे हैं हमें उन में से थिंक्स यहां फिल करनी हैं उनकी पिक्चर्स को देखिए अब ये कौन सी पिक्चर है? कार यहां पर है? येस, यहां पर है अब हट उन्होंने फिल करा हुआ है हम वेल देखेंगे वेल इसमें यहां पर है तो यहां हम वेल फिल करेंगे यहां ड्रम लिखा हुआ है अब ड्रम कहां पर है? येस यहां पर है ड्रम बुक अब इन में से बुक यहां पर है इसलिए यहां बुक लिखेंगे क्याप कहां पर है इसमें बेल यहां पर है पैंसिल इन दोनों में से यह वाली है इसलिए हम यहां पैंसिल लिखेंगे अब हम एक एक्सरसाइज करेंगे जो एनिमल्स और बर्ड्स नाउन से रिलेटेड है इस एक्सरसाइज को फिल करने के लिए हम सबसे पहले यहां नमबर्स लिखेंगे अब हम फर्स नमबर पर मंकी लिखेंगे इन समय से मंकी कहां पर है यहां पर है तो आप मंकी का नमबर वान है इसलिए हम यहां वन लिख देंगे सेकेंड नमबर पर जिराफ यहां पर है हैं यहां पर है डियर यहां पर है माउस यहां पर है इसलिए हम फाइव लिखेंगे फिश, काट, पार्ट, डॉब, काव, एं अभी तक हमने पर्संस, प्लेसिस, फिंक्स, अनिमल्स और बर्ड्स के अक्साइए अक्साइज कम्प्लीट कर लिए अब हम एक ऐसी एक्साइज करेंगे जिसमें सभी कुछ मिक्स करके दिया है और हमें इसमें फिल करनी है जैसे इसमें पर्संट, पाइलेट और नर्स प्लेसिस हैं इसमें मार्केट और स्कूल इसमें मार्केट और स्कूल और स्कूल और स्कूल इसमें आवाफ और स्कूल आप ऑर्स मत्लब कें आपट आप साइब और स्कूल और स्कूल जिराफ अजीराफ ने आप आप ऐसे इस भी जीराफ स्कूल खूल थावर्ण उह श्यूल प्लेस्टूल मतलब कि first point में चार वर्स दिये हैं उन में से जो नाउन नहीं है उन पे हमें cross लगाना है pond येस एक नाउन है eyes भी हमारी body part का एक part है इसलिए यह नाउन है shoe भी है और big नहीं है इसलिए यह cross man man भी एक नाउन है garden भी एक नाउन है and नहीं है एक नाउन and एक conjunction है x भी नाउन है cry नाउन नहीं है bike भी नाउन है cow भी नाउन है office भी एक नाउन है ground भी नाउन है eagle भी नाउन है इस नाउन नहीं है, इसलिए इस पर क्रॉस आएगा हमने एक्सरसाइज की कल हम नाउन्स के टाइप्स के बारे में पढ़ेंगे जिसमें ये सभी टॉपिक्स कवर होईगे ओके, बाई बाई फ्रेंड्स